बताते चले कि डीडीसी चुनावों को मद्देनजर रखते हुए गुपकार अलायंस में लगातार मतभेद जो है वो बरकरार दिख रहा है और गतिरोध को खत्म करने के लिए Mehbooba Mufti ने अब कमान संभाल ली है। यानी कि जिस तरह से डीडीसी चुनावों को मद्देनजर रखते हुए पीपल अलायंस लगातार खतरे के निशान पर दिख रहा था, क्योंकि हर किसी के साथ मतभेद जो है वो पनपता हुआ नजर आ रहा था। अब पूरी कमान Mehbooba Mufti ने संभाल ली है और महबूबा की अध्यक्षता में भी अब भी चल रही है घटक दलों की बैठक और महत्वपूर्ण बैठक में घटक दलों के टिकटों के दावेदार भी यहां शामिल हैं। और जाहिर तौर पर यह समझिए कि जिस तरह से चुनावों का ऐलान हुआ है, सबसे पहले गुपकार अलायंस की तरफ से कहा गया कि वो चुनाव नहीं लड़ेगा, लेकिन उसके बाद जो यू टर्न देखा गया है वो देखने वाली बात थी। और जैसे ही यू टर्न लिया गया उसके बाद लगातार गुपकार अलायंस के अंदर मतभेद पनपता हुआ नजर आ रहा था। अब इस गतिरोध को बरकरार जो है वो रखा गया है गुपकार अलायंस के अंदर और चुनावों को लेकर सहमति बनती हुई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि चुनाव आयोग ने Jammu Kashmir में चुनाव कराने का जब ऐलान किया है, जिसमें 28 नवंबर को अंतिम चरण के यहां चुनाव होंगे, आठ चरणों में ये चुनाव कराए जाएंगे और 22 दिसंबर तक ये चुनाव होंगे। यानी कि जिस तरह से कवायद देखी गई कि किस तरह यहां गुपकार अलायंस जो है वो गतिरोध पर दिख रहा है, अब Mehbooba Mufti ने पूरी कमान संभाल ली है, तो जाहिर तौर पर अब समझना बहुत जरूरी है कि आखिर किस तरह से ये मतभेद सुलझा।